नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस smart business plus YouTube channel में और मैं दीपक कुमार हाजिर हूं आपके सामने खेती किसानी के एक और नई इन्फॉर्मेटिव जानकारी लेकर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मिर्च की फसल में यदि आपके मरोडिया रोग लगा है या कुकड़ा रोग लगा है तो उसको किस तरीके से जैविक तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है। हमारे पास कई सारे भाइयों के कमेंट्स आ रहे थे और उनका कहना था कि मिर्च की फसल में कुछ जैविक कीटनाशक बनाना बताइए ताकि मिर्च की फसल को पूर्ण रूप से सुरक्षित रखा जा सके। आज का मैं आपके लिए जो टॉनिक बनाना सिखा रहा हूँ, इसमें आप जीरो इन्वेस्टमेंट में एक अच्छा और पावरफुल कीटनाशक बना सकते हैं, वो भी घर पर। तो बनाना कैसे है वो विधि भी बताऊंगा, कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना है वो भी बताऊंगा और क्या-क्या दवा बीमारियों पर काम करेगा वो भी दिखाऊंगा। बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है और वीडियो को पूरा नहीं देखोगे तो फिर आपको जानकारी कुछ भी समझ में नहीं आएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि हमने एक GD family YouTube channel create किया है जिसमें हम डेली रूटीन के व्लॉग्स अपलोड करते रहते हैं, तो आप उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बता दें आपके लिए कि इस वीडियो में हम नीम अस्त्र बनाना सीखेंगे। क्या सीखेंगे? नीम अस्त्र। और ये कौन-कौन सी बीमारियों पे काम करेगा वो भी जान लीजिए। यदि आपकी मिर्च की फसल में मरोडिया रोग लगा हुआ है या कुकड़ा रोग लगा हुआ है, मतलब वो समझने के ऊपर है, आप मरोडिया रोग से समझें या कुकड़ा रोग से समझें या लीफ कर्ल से समझें या लीफ माइनर से समझें। यदि आपकी मिर्च की फसल में थ्रिप्स लगे हुए हैं, मच्छर मक्खी लगे हुए हैं, तो आप इस नीम अस्त्र से उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अब क्या-क्या सामग्री आपके लिए लेनी है वो समझ लीजिए। एक लीट पेन कॉपी कुछ भी रख लीजिए पास में, या फिर वीडियो को दो से तीन बार आप देख लीजिएगा तो आपके लिए पूरी विधि प्रोसेस समझ में आ जाएगी। तो जो नीम अस्त्र बनाना है वो हम बनाएंगे एक एकड़ ज़मीन के लिए, ठीक है। एक एकड़ भूमि के लिए आपके लिए इस्तेमाल में लेना है क्या-क्या, तो वो सामग्री देख लीजिए। नीम अस्त्र बना रहे हैं तो सबसे पहले नीम की पत्ती लेनी है। नीम की पत्ती कुछ इस तरीके की होती है, देख लीजिए, ठीक है। तो आपके लिए पाँच केजी नीम की पत्ती लेनी है। कितनी लेनी है? पाँच केजी, पाँच किलो नीम की पत्ती ले लीजिए। इन नीम की पत्तियों को अच्छे से कूट लीजिए, चटनी बना लीजिए पानी की सहायता से। अच्छी जब चटनी बन जाए तो पाँच किलो नीम की पत्ती प्लस पाँच किलो पानी इसमें डाल दीजिए, ठीक है। उसी जो चटनी का सॉल्यूशन घोल रहेगा उसमें पाँच लीटर गौमूत्र डाल दीजिए गाय का, ठीक है। पाँच के जी पत्ती, पाँच लीटर पानी, पाँच लीटर गौमूत्र। उसी सॉल्यूशन में आप दो किलो गोबर डाल दीजिए गाय का देसी, ठीक है। दो किलो गाय का गोबर डाल दीजिए और किसी भी ड्रम मटके में इसको बढ़िया घोल दीजिए अच्छे से। और घोलने के बाद में किसी कपड़े के माध्यम से आप इसको अच्छे से ढक दीजिए, कवर कर दीजिए, ताकि इसमें किसी भी तरह का कोई भी मच्छर मक्खी ऊपर से कीड़े न गिर सके।
ऐसा करने के बाद में इसको लगभग 12 से 15 दिन तक रख दीजिए और रोज़ाना इसको आपके लिए हिलाना है, किसी डंडे से चलाना है। 12 से 15 दिन बाद आप इसको किसी कपड़े की सहायता से छान लीजिए। जो भी सॉल्यूशन बनेगा वो आपका नीम अस्त्र बनकर तैयार हो जाएगा और बहुत ही ज़बरदस्त पावरफुल दवा आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। अब बात आती है इसका स्प्रे कैसे करना है। तो जो भी आपकी दवा बनकर तैयार हुई है इसमें 100 लीटर पानी ऐड कर दीजिए और इसको एक एकड़ खेत में आप स्प्रे कर दीजिए। आप यकीन नहीं मानेंगे कि दो से तीन दिन में आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। जो बीमारी या फिर जो फसल पहले ऑलरेडी कुकड़ चुकी है या मरोडिया रोग लग चुका है अधिक मात्रा में, तो उसमें तो आपको सुधारन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन थोड़ी बहुत जो पत्तियां मुड़ी हुई है वो ठीक होना चालू हो जाएगी और ये समस्या आपको फिर आगे देखने को नहीं मिलेगी। यदि आप एक महीने में तीन से चार स्प्रे भी यदि इस दवा का कर देते हैं तो वाकई में आपके लिए शानदार रिजल्ट मिलेंगे और आपके लिए फ्यूचर में ऐसी समस्या देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। तो दोस्तों है ना ये बिल्कुल जीरो कॉस्ट जीरो इन्वेस्टमेंट वाला एक जैविक कीटनाशक जो कि घर पर आप तैयार कर सकते हैं। अब यदि आप यही एक केमिकल वाला कीटनाशक मार्केट से लेकर आओगे तो कम से कम हज़ार पंद्रह सौ रुपये का तो आपका एक बार में टॉनिक बनेगा। एक महीने में यदि कम से कम चार बार भी स्प्रे किया तो पंद्रह छक्के साठ, छः हज़ार रुपये आपके यहाँ पर बच जाते हैं यदि घर पर तैयार करते हैं तो। तो यही जो हमने पैसे बचाए हैं वो पैसे आपके प्रॉफिट में ऐड करते जाइए। तो एक फसल यदि तीन महीने चल रही है और तीन महीने में यदि आपने दस दस हज़ार की दवा भी फेंकी तो तीस हज़ार रुपये आपकी सेविंग हो गई। तो ये तीस हज़ार रुपये आपने जो भी फसल बेची है, सेल की है, उसमें ऐड कर दीजिए। तो वाकई में आप देखेंगे कि आपके पड़ोसी या फिर आपने जहां केमिकल खेती की थी उससे ज़्यादा आपके लिए जैविक खेती में प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से किसान भाइयों आप जैविक कीटनाशक बना सकते हैं। और आपने कौन सी फसल लगाई हुई है, किस तरह की आपको खेती करने में दिक्कत आ रही है, आप एक बार कमेंट करिए। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए उस तरह के सवालों के जवाब जरूर देंगे। I hope कि आपको ये नीमास्त्र बनाना आ गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग और एक नया कीटनाशक बनाना सीखेंगे। बस सवाल आपके होंगे, जवाब हमारे होंगे। आपकी जो भी फसल है उसी को सुरक्षित रखने का हम जैविक कीटनाशक बनाना सीखेंगे। और यदि आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो smart business plus YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए। वीडियो पसंद आ गई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और साथ में हमारे GT family vlog YouTube channel को सब्सक्राइब करें, वहाँ पर हम ब्लॉग अपलोड करते हैं तो वहाँ पर भी आप हमें देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।